कन्नोज में कोविड मरीजों का नहीं हो पाय रहा इलाज बिना आकशीजन के दम तोड़रहे कोरोना मरीज रात तीन बजे से यहां के मेडिकल कालेज में खत्म हुआ आकशीजन मरीजों के तड़पने का वीडियो सोसल मीडिया पर वाइरल एक पत्रकार उजल की आक्सिजन ना मिलने से हुई मौत रात में फोन भी नहीं उठाते मेडिकल कालेज के डाक्टर और अधीछत आक्सिजन की कमी से बिगडी कई कोरोना मरीजों की हालात चुनाओ कराकर सोगे ज तीन इस तरीके की छोटी लगत्वानी वसीन केवल अस्पताल में हैं इनको यह लगाई गई है अब बाकी देखिए उदर भी मरीज तड़प रहे हैं रात दो ढ़ाई घंटे से हो गई है अब मैं आपको आगे दूसरे रूम में ले चलता हूं सब रूमों की यही हाल है सब मरीज इसको आप नव्कस तलब रहे हैं यह देखिए कोई नहीं पूरे अस्पताल में कोई दपार्टमेंट भी नहीं है यह दिकिए एक दो लोगों की डेथ भी हो चुकी है कि इसी के पास आक्सिजन नहीं पूरे इस्पताल में यह देखिए जो लोग खतम हो चुके उनका वीडियो है जे देखिए यह बहुत सीविएर कंडीसन है कोई सीए सीमस को फोन मिला दिया डीम को फोन मिला चुके हैं डीएसपी को फोन मिला चुके हैं सीएमस ने फोन उठाके काट दिया है सुचाफ कर लिया है बहुत पुरी कंडीसन है तीन चालों गेखिए ड़ भी हो चुके हैं आक्सिजन के लिए फोन किया था तो आदे घंटे पहले बोले थे कि वो अभी बिल्लोर में पहले से सप्लाई रखते ही नहीं अपने पास यह ल हुआ ही हाल है यहां तो मरीज थोडे नॉर्मल वाले इस लिए दिक्त नहीं हो रही है बाकि सबके जो साथ वाले थेमार दार है वह ढूंग रहे हैं और अदर कोई डॉक्टर कोई नर्स यहां पर नहीं है कोई जवाब देने यह लाएक नहीं है सीमस को फोन किया जो ऑप स लगए है मेरी और डीयम उठा नहीं रहा है फोन कोई भी इस दैनिक जागरण वालों को फोन मिलाया उनका नमबर नौट पर चेवल आरहा है 112 वाले पर कॉल की गई है वह जो है अभी भो जो है अभी लोग वो आग रहाएं वो भी एड्रस पूछ रहें कहां आना या क्या करना है यह सामने जो आफ वाड देख रहें एक लेड़ी जा रहे हैं इनके वी बाड में यह भी पूरा कॉरूना वाड बाला देंग